हेलो दोस्तों, आपका अपने चैनल QUANTOTSAV पर स्वागत है। आज Bihar ssc cgl यानी सचिवालय सहायक के 23 दिसंबर nd shift का एग्जाम समाप्त हो गया। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं आज के रियल प्रश्न जो कि आपको nd shift में पूछे गए। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है QUANTOTSAV ऑफिशियल, आप वहां से जुड़ सकते हैं। अदरवाइज आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से भी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न था आपका, बेलारूस की राजधानी कहाँ है? तो बेलारूस की राजधानी कहाँ है? मिन्स्क में। और पनामा की राजधानी कहाँ है? पनामा सिटी में। तो देखिए राज राजधानी, देश राजधानी से क्वेश्चन आ रहे हैं आपको। दो क्वेश्चन देखिए nd shift में पूछे गए, फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया था कि हेलसिंकी जो है कहाँ की राजधानी है, आप जान रहे होंगे कि फिनलैंड का। तो आप देश और राजधानी को जरूर याद करके जाए जिनका कल एग्जाम है। अगला क्वेश्चन है देखिए, दूध का उत्पादन किस राज्य में अधिक होता है? तो दूध का उत्पादन जो आपको उत्तर प्रदेश में होता है। देखिए यहाँ से उत्पादन से भी क्वेश्चन संबंधी पूछे जा रहे हैं। देखिए फर्स्ट शिफ्ट में आपको पूछा गया था कि जो है आपका गन्ना का उत्पादन किस राज्य में अत्यधिक होता है, तो उसका भी आंसर यूपी हो जाएगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी जरूर आप पढ़ के जाए। अगला प्रश्न है देखिए, बीसीसीआई का अध्यक्ष कौन है? तो बीसीसीआई का अध्यक्ष कौन है? रोजर बिन्नी है। अगला प्रश्न है देखिए, विस्टा प्रोजेक्ट जो है किस शहर में है? या क्वेश्चन ऐसा भी हो सकता है कि विस्टा प्रोजेक्ट से निम्न में से कौन सा शहर संबंधित है, तो नई दिल्ली है। अगला प्रश्न है देखिए, भारत का उच्च, ये देखिए यहाँ क्वेश्चन मिसप्रिंट हो गया, आप यहाँ लिख लीजिए, भारत का प्रथम उच्च न्यायालय जो है कब बना था? तो यह आपको बना था 1862 में कलकत्ता में, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है देखिए, सत्रह सौ सत्तावन की अलीनगर की संधि किसके किसके बीच में हुई थी? तो जो एक्चुअली अलीनगर है ये जो है कलकत्ता का पुराना नाम है, ये आपको ध्यान में रखना है। और अब तो आप समझ गए होंगे कि जो है अलीनगर की संधि है ईस्ट इंडिया कंपनी और सिराजुद्दौला के बीच में हुई थी। अगला प्रश्न देखिए, किस घटना के बाद असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया था? तो चौरी चौरा घटना के बाद असहयोग आंदोलन जो है वापस ले लिया गया था गांधी जी के द्वारा। अगला प्रश्न है आपको देखिए कि आर्टिकल 75 में 2 जो है किससे संबंधित है? देखिए इसके ऑप्शन तो दोस्तों नहीं मिल पाए हमें, लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि 75 आर्टिकल 2 में जो है आपको दिया गया है कि मंत्री यानी आपको कैबिनेट मंत्री हो चाहे राज्य मंत्री हो, ये सारे जो होते हैं राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। अगला प्रश्न है, पानीपत का प्रथम युद्ध किसने जीता है? तो पानीपत का प्रथम युद्ध जो है आपको बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था 1526 ईस्वी में, और इसमें विजय किसको मिली थी? बाबर को। अगला प्रश्न देखिए, द्वितीय पंच-, पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? तो जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी उसका उद्देश्य था सार्वजनिक क्षेत्र के विकास और तेजी से औद्योगिकीकरण पर केंद्रित था, ये आपको ये ध्यान में रखना है।
देखिए एक क्वेश्चन पूछा गया था, ये बहुत ही टफ क्वेश्चन हो गया दोस्तों, क्योंकि अधिवेशन तो सबको याद होते हैं, लेकिन यहाँ लिखा हुआ था कांग्रेस का ट्वेंटी सेवन्थ अधिवेशन कहाँ हुआ था, तो यह हुआ था आपको कोलकाता में नाइनटीन इलेवन में, और उस समय यहाँ के जो अध्यक्ष थे वो कौन थे, बिशन नारायण धर थे। अगला प्रश्न देखिए, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो यह पांचवी पंचवर्षीय योजना में दी गई थी। देखिए पंचवर्षीय योजना से भी प्रश्न आ रहे हैं, इसे भी आप जरूर पढ़ के जाएं। आज के शिफ्ट में दो क्वेश्चन पूछे गए थे। अगला प्रश्न देखिए, आलमगीरपुर किस राज्य में? तो यह आपको उत्तर प्रदेश में। ये आपको देखिए हड़प्पा संस्कृति से क्वेश्चन एक तरह से संबंधित है, तो यानी आप एंशिएंट भी जरूर पढ़ के जाए। तो आज के शिफ्ट के इतने ही क्वेश्चन हमें मिल पाए। अगर आपका इस शिफ्ट में एग्जाम है तो आप हमें क्वेश्चन जरूर भेजें, ताकि मैं आपको टोटल कंप्लीट पचास क्वेश्चन के पीडीएफ आपको अपलोड कर सकूं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।